नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं TEK NEWS YouTube चैनल। आज हम बात करने वाले हैं pmgdisha पोर्टल के बारे में। जैसा कि pmgdisha के अंतर्गत जिन स्टूडेंट का भी आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसके लिए आपको चार स्टेप फॉलो करने होते हैं, तब जाके उस स्टूडेंट का जो सर्टिफिकेट है वो जनरेट होता है। तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको मेल वेरीफाई करना होता है, उसके बाद दस दिन का जो है ट्रेनिंग पीरियड होता है और स्टूडेंट outcome form भरना होता है, उसके बाद आपको टेस्ट कंप्लीट कराना होता है, तभी जाकर आप जो है स्टूडेंट का सर्टिफिकेट जनरेट कर पाते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है हमें मेल वेरीफाई करने में आती है। तो आज हम आपको मेल वेरीफाई करने की एक ऐसी तरकीब बताएंगे जिसके द्वारा आपको ज़्यादा मेल बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप एक ही मेल के द्वारा लगभग तीस चालीस बच्चों का जो है outcome form और मेल वेरीफाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जो है क्या करना होगा ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को ध्यान से देखें और इसके बिल्कुल भी ना करें। तो इसके लिए आपको स्टूडेंट लॉगिन करना होता है और स्टूडेंट की प्रोफाइल को ओपन करना होता है, तो वो हम यहाँ पर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने स्टूडेंट का जो है प्रोफाइल लॉगिन कर लिया है। अगर हम डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिख कर आया है please update your email and verify. तो इसके बाद हम प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए आएगा, तो ओटीपी डालकर इसे वेरीफाई करना होता है। तो ओटीपी अगर हम यहाँ पर मेल एंटर कर देंगे तो हमारी मेल पर ओटीपी नहीं पहुँचेगा। तो इसके लिए एक trick होती है और क्या करना होता है जिससे कि हम मेल वेरीफाई कर पाएँ। तो यहाँ पर हमने अपना जो मेल आईडी डाल दिया है। अगर मैं अभी इसे सेव करूँगा तो ये सेव नहीं होगा क्योंकि ये मेल मैंने पहले से ही वेरीफाई कर चुका हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि इस मेल को मैं वेरीफाई दोबारा से करूँ, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इस मेल में जो है कोई भी अक्षर के आगे डॉट इस तरह से आप लगा देंगे तो ये मेल सेव करेंगे तो ये मेल सेव हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर कुछ आईडीज़ में ये मेल वेरीफाई कर रखी है, तो यहाँ पर मैं डॉट लगाऊंगा और उसके बाद सेव चेंज पर क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट सेव सक्सेसफुली लिखकर आ गया। अब इस मेल को वेरीफाई करने के लिए आपको जो है अपना जीमेल लॉगिन करना होगा, जो भी आपने यहाँ पर मेल डाली है उसे लॉगिन करना होगा, तो उसे लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा मेल जो है वो लॉगिन हो चुका है। उसके बाद हमें सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और सी ऑल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर जो है डेस्कटॉप मोड ओपन कर लेना है ब्राउज़र का, फिर आपको जो है सेम ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आपको जो है अकाउंट एंड इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको जो है ऐड अनदर ईमेल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस पर आप जो है क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप वही मेल एंटर कर देंगे और उसके बाद जो मेल आपने स्टूडेंट के पोर्टल में डाली थी, सेम वही मेल यहाँ पर एंटर कर देंगे और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे, आपका मेल ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा मेल ऐड है जो मैंने पहले ही कर दिया था। अब उसके बाद आपको जो है कंपोज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर वही मेल सेलेक्ट करना होगा जो स्टूडेंट के पोर्टल में आपने एंटर किया है। और यहाँ पर टू में आपको लिखना होगा go ahead at the rate pmgdisha mail dot in. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेल आ रहा है, इस मेल पर आपको मेल करना होता है और सब्जेक्ट में आपको वेरीफाई मेल लिखकर जो है इसे सेंड करना होता है। ये आपको पोर्टल में भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने मैसेज सेंड किया, मैसेज सेंड हो चुका है। उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, इनबॉक्स में आपके जो है ओटीपी आ जाएगा। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा ओटीपी आ चुका है। तो ओटीपी आपको देख सकते हैं इस तरह से आएगा। तो आपको एंटर किस तरह से करना है, जैसे यहाँ पर three zero nine nine two nine आया है तो हमें जो है स्टूडेंट वाला पोर्टल ओपन करना होगा और वेरीफाई पर क्लिक करना होगा। तो वहाँ पर हमें जो मेल आया है उसका जो है ओटीपी हम यहाँ पर एंटर करेंगे। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं क्या मेल आया है, three zero nine nine two nine. तो हम थ्री जीरो नाइन नाइन यहाँ पर एंटर करेंगे, three zero two nine nine two, इस तरह का शायद कुछ मेल था। तो यहाँ पर सॉरी ये ओटीपी गलत पड़ गया, तो हम फिर से देख लेंगे, three zero nine nine two nine, three zero nine nine two nine, इस तरह से आपको डालना है। तो three zero three zero nine nine two nine, तो ये सबमिट करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं email ID has been successfully verified. तो ईमेल वेरीफाई हो गया। उसके बाद आप ट्रांजैक्शन पर क्लिक करेंगे और फिल outcome form पर क्लिक करेंगे। तो आपको यहाँ पर येस करना है, यहाँ पर नो करना है और डिजी लॉकर येस करना है। उसके बाद नो करना है, नो करना है और नो करना है। और उसके बाद ग्रामीण ई स्टोर डाउनलोड ऐप पर क्लिक करना है और आपको सेम मोबाइल नंबर जो रजिस्ट्रेशन के टाइम आपने डाला था वो नंबर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर ओके कर देंगे और तो आपका जो है काम कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद आप मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो ये ऊपर यहाँ पर डेमो आईडी दी गई है payment at the rate B P A, तो इसको कॉपी करेंगे इतना ही सेलेक्ट करके और यहाँ पर वही आईडी एंटर करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। ये आपको डेमो होता है कि ट्रांजैक्शन किस तरह से होते हैं। बेसिकली ये आपको स्टूडेंट को बताना होता है, सिखाना होता है। आप चाहें तो इसे खुद से भी कर सकते हैं, चाहें तो स्टूडेंट को भी बोलकर करा सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये तीन ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने होते हैं और जैसे ही आप ये तीन कम ट्रांजैक्शन कंप्लीट करेंगे तो आपके जो दो स्टेप हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे और उसके बाद जो तीसरा स्टेप है वो जैसे ही दस दिन कंप्लीट होंगे आपका तीसरा स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर कभी-कभी रिकैप्चा भी आ जाता है, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ऊपर लिख के आ जाएगा कि आपको क्या चीज़ सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पर मोटरसाइकिल सेलेक्ट करनी है, तो इस तरह से मैं सेलेक्ट करूँगा और वेरीफाई पर क्लिक करूँगा तो ये कैप्चा वेरीफाई हो जाएगा। और इसके बाद ट्रांजैक्शन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप बैक टू डैशबोर्ड करेंगे तो आपको टेक टेस्ट का ऑप्शन जो है देखने को मिल जाएगा। डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे और प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो हर चीज़ आपकी वेरीफाई देखने को मिलेगी। ट्रांजैक्शन पर ट्रांजैक्शन आप चेक कर सकते हैं, सक्सेसफुल देखने को मिलेंगे। और जैसे ही आपके टेन डेज कंप्लीट हो जाएंगे तो यहाँ पर टेक टेस्ट का ऑप्शन जो है वो हाईलाइट हो जाएगा और आप यहाँ पर हम स्टूडेंट की समरी भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इनका जो दो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है, ईमेल वेरीफाई हो चुकी है, स्टूडेंट outcome form ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर जैसे ही इनका टेन डेज कंप्लीट होगा फिर हम इसका टेस्ट करा देंगे, तो टेस्ट कंप्लीटेड का ऑप्शन भी कंप्लीट लिख कर आ जाएगा और उसके बाद हम उनका सर्टिफिकेट जो है वो जनरेट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी इशू आ रहा है तब भी आप जो है कमेंट में हमें बता सकते हैं, हम उसका सलूशन आपको तुरंत ही बता देंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।